भीलवाडा शेहर में दूसरी बार बाल व्यास जया किशोरी 28 दिसंबर से 30 दिसंबर तक नानी बाई का मायरा कथा का वाचन करेंगी इसे तू पांडाल का भूमी पूजन भी संतो महत्माओं के सानिध्य में हुआ नानी बाई का मायरा कथा का आयोजन समीती के प्रचार प्रमक भगवान मेठानी ने बताया किशी रपट के हनुमान जी एवं खाकरा वाले देवता के सानेध में नानी बाई का मायरा के उपलक्ष में खेल मैदान राजेंद्र मार्ग विध्याले में सगस्ची के मंदिर के पास पांडाल भूमी का पूजन किया गया इस अउसर पर पंडित राकेश शर्मा ने मंत्रोच चार के साथ हवन संपन करवाया भूमी पूजन के अउसर पर महंत बाल रामदास महंत बनवारी शरण काटिया बाबा केरल वाले महात्मा मेठाणी ने यह भी कहा कि 28 से 30 दिसंबर तक चलने वाली कथा के दौरान दो पहर एक से शाम पांच बजे तक बाल व्यास जया किशोरी वाचन करेंगी कथा को लेकर समस्त तैयारियां अंतिम चरण में तथा विभिन कमेटियों का गठन भी किया जा चुका है पहले एक बार टेगरी बाला जी अन्मान टेगरी में हो चुका है और करीब पचास जार शाड़ जार पप्लिक आने की पूरी संभावना है और आज ये जंडे का जो भवी आयोजिन हुआ है ये इसका मुख्य पार्ट है और नानी बाई के माहरा में एक से पांच का समय है और सभी बक्तों से बिन्वाड़ा वाश्वे से सबसे निवेदन है कर्पया सब पदार कर इस कता का लाब लेवें और सबें हमारे कमेटी को अनुगजद करें इस प्रोग्राम में मुख्य सानित दियर महन्त बल्रामदास जी काठिया बाबा जो अनुवान टेकरी के है जो पहले नानी बाई का माहरा करवा चुके है उनका विशेश योगदान है और उनी के चत्रशाय में ये प्रोग्राम संपल होगा